तो दोस्तों टेकनोलोजी जब हम यूज करते हैं, टेक प्रोड़क्ट जब हम यूज करते हैं, तो कहीं न कहीं एक टेक प्रोड़क्ट को खरीदने से पहले हम सोचते हैं कि उस टेक प्रोड़क्ट को हम किस तरहीके से यूज करेंगे और हमारे डेली वर्क फ्लो में वो क्य काम करने वाला है बट आज के वीडियो में मेरे पास कुछ ऐसे टेक प्रोडक्ट्स हैं जो मैं दिखाना चाहूंगा आपको जिसको खरीद के जिसको यूज किये बिना यूनों मेरी जिन्देगी गुजर रही है और I kind of regret buying these equipment जो मैं आज आपको दिखाने वाला हूं जो सबसे पहला जो equipment है जो मुझे रीली रीली लगा था कि मैं यूज करूंगा और मैंने उसमें इंवेस्ट किया बट यूज बिल्कुल भी नहीं होता है next to कहली जी नाथिंग वाला यूज है वो है ये मेरा पहला gimbal जो है जियून का crane M3 अब gimbal तो देखो ये बहुत ही बढ़िया है ठीक है mirrorless camera है या decent size का camera है gopro है mobile camera है सब इसमें mount करके आप काफी smooth जो है इसके through आप footage बगरा निकाल सकते हो but मेरा problem ये है कि I do a lot of run and gun filming you know उसमें एक gimbal use करना कहीं न कहीं जो है एक problem create करता है because gimbal का सबसे बड़ा चकर है जो सबसे बड़ा challenge है वो है किसी भी gimbal में अपने camera को balance करना because अगर आपको balancing नहीं आती है या every single time अगर आप balance नहीं करते हो ठीक तरीके से तो एक तो gimbal के battery पे जो है life pressure पड़ता है gimbal के motor pressure पड़ता है but most of it all आपका जो footage है वो smooth नहीं आने वाला है तो मैंने एक दो बार use किया होगा जिंदगी में इस gimbal को उसके बार जो है ऐसे ही lock करके ऐसे ही fold करके मैंने इसको रख दिया है bag में बिल्कुल भी कह लिजिए ये use नहीं होता है काफी अच्छा feature है इसमें बहुत सारे great features है once in a while कभी use कर लिया तो कर लिया but mostly this stays like this as good as new ये जो है पड़ा रहता है मेरे camera equipment के bag में दूसरा जो product है जो मैं really regret करता हूँ use नहीं कर पा रहा हूँ या रिगरेट करता हूँ खरीदना वो है ये this is a small Sinizer का एक MKE 200 microphone जो की अपने respective बहुत ही बहतरी निक wire के साथ आता है बड़ इसका एक issue ये है कि sound quality इसकी बहुत ही वाहियात है बहुत ही घटिया है camera के उपर अगर मैं इसको लगा दूँगा उसके बाद audio बिल्कुल ही record नहीं होती cut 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 एक अजीब सी जो है एक आवाज आती है अब इसको exchange करवा के मैंने दूसरा piece मंगाया था दूसरा piece है ये वाला इसमें भी same issue है तो मुझे लगा शायद इसी microphone में कोई issue है मैंने बिल्कुल इसको यूज नहीं किया है I hoped to use it because Sennheiser है तो मुझे लगाता कि quality में जो है काफी बहतरी होने वाला है overall मुझे मज़े मज़ा आने वाला है but जिस तरह से नाम था उस तरह से काम ये नहीं किया कहते है ना वो नाम बड़े और दर्शन छोटे exactly वही चीज हुई है इसके साथ I mean इसके बदले में मैंने अगर साथे साथ सारुपय का बोया माइक यूज किया है ना that works like a charm in front of this तो इसका और उसको के comparison नहीं बता हो एक Sennheiser है इतनी बड़ी company है और इतनी घटिया इनोंने ये microphone बनाया है MKE 200 कभी मत लेना दोस्तों अगर आपको microphone कहीं से मिल रहा हो या आपको लेना हो ये वाला microphone तो आप Sennheiser का बिलकुल भी मत लेना बहुत ही घटिया है minus point दूंगा मैं इसको out of five तीसरा प्रोड़क्ट विचा रिग्रेट बाइंग इस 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 साउंड रिकॉर्डर इसमें आप अलग से जो है audio रिकॉर्ड करके अपने वीडियो में बाद में सिंक कर सकते हो बाद में डाल सकते हो and there are a lot of function buttons यह आप देख सकते हैं शायद यहां पे काफी सारे जो है इसमें functions आपको मिल जाएंगे sound recording, ताम जाम, बड़ा कुछ buttons यहां पे मिल जाएंगे, बड़े कुछ functions मिल जाएंगे, यहां पे आपको एक screen भी मिल जाती है और mics भी इसके बहुत अच्छे हैं, यहां पे भी अलग से line in, line out का आपको functionality मिल जाएगा, एक dead cat भी मिल जाता है, audio बहुत ही बहतरीन record करता है, function जो है इसका वो बहुत अच्छा है, but एक sound recorder use करना, मतलब जब आप video बाद में edit करेंगे, तो आपको sound को sync करना पड़ेगा post production म audio track अलग से टेलेगी, video track अलग से टेलेगी, वो एक जो है, it's a huge huge task, बहुत बढ़ा एक task हो जाता है, sync sound बाद में करना, video editing में, तो वो मैंने कभी भी नहीं किया है, एक दुबर मैंने use किया, I found it really really tough, because काम जो है मेरा लंबा हो जाता है, काफी लंबा edit process चला जाता है, audio को sync कर लिया, and that's absolutely fantastic, I have never looked back to the zoom h1, तो यह ऐसे ही पड़ा हुआ है, I don't use it anymore, अगला जो एक item मुझे लगा था, मैं use करूँगा, in fact मैंने काफी सालों पहले खरीदा था, मैंने उस वक्त सोचा भी नहीं था, कि मैं use करूँगा, बट मैंने ऐसे ही खरीद लिया, because उस वक्त पैसे थ आपको मिल जाता है, तो अगर आप कैमरा के ऊपर इस तरीके से लगा के, उसको direction वगरा चेंज कर सकते हो, जिस तरीके से चाहते हो, उस तरीके से जो है, आप इसको fire कर सकते हैं, यहाँ पे यह जो है, this is the flash bulb, काफी अच्छी चीज है वैसे तो, अगर आपको एक creative तरीके से flash यूज करना है, या generally आप bounce flash वगरा यूज करना चाहते हो, but essentially मेरा कभी भी flash का काम नहीं पड़ा है, because I do not shoot weddings, तो उसमें मेरो को शायद ये काम पड़ता, मुझे लगा था काम पड़ेगा, तो मैंने ख़दीद लिया था, but I have hardly ever used it, दो तीन बार ही use किया होगा, उसके लंबे समय तक use कर सकते हैं, creatively use कर सकते हैं, but मेरे को जो है, मेरे काम के लिए professionally कह लिए, मेरे को इसका कभी कोई काम नहीं आया, I shoot a lot with studio lights, बड़े-बड़े lights के साथ शूट करता हूँ, तो मुझे लगा तक कहीं शायद ये काम आजाएगा, but this is kind of a dead investment for me, तो ये तो मैंने कभ हुआ है with all the box and everything, काफी समाल के में रखता हूँ अपनी चीजों को तो इसलिए ये बचा हुआ है अभी तक, use कभी भी नहीं किया, last but not the least, piece of tech equipment which I regret buying is this, this is a Ulanzi का small, छोटा creative light, इसको अगर हम खोल के आपको दिखाएं, तो यहां पे आप देख सकते हो, key, इसको रख देते है यहां पे आपको एक lighting का kit मिल जाता है, जिसको use करके आप अपने products को या generally किसी भी चीज़ को light कर सकते हो, मुझे ऐसा लगा था, but the problem is, this light is so small, कि इसमें कुछ भी use करना मुश्किल है, बहुत ही जो है, यह छोटी एक light जो है इन्होंने दिया था, तो मुझे लगा था, शाय to shape the light, you can shape the light as well, यहां पे honeycomb एक adapter मिल जाता है, यहां पे आपको यह वाला इस तरह का जो है, एक lighting setup भी मिल जाता है, so that you can, you know, use it together to light up a particular spot, but यह छोटा है बहुत, अगर यह बड़ा होता, then I could have lit up a nice product with it, but इस size में मेरे को तो कोई काम इसका दिखाने ही, मुझे तो ऐसा लगा यह तो absolutely falto का investment है, कोई फाइदा मेरा नहीं हुआ है, frankly बताऊं तो, यह वाला जो है समान खरीद के तो, तो ऐसा देख सकते हो कि काफी पैसा जो है, बरबाद हुआ है, on tech equipment, और जो आप, आपके साथ भी शायद हुआ हो, कि आपने कोई चीज खरीदी हो, उसके बाद आपक आपको दिखाऊं कि आजकल जो है, क्या-क्या समान हम खरीदते हैं और आजे से ज़्यादा चीज़ें हम यूजी नहीं करते हैं, because mobile phones are so fantastic these days, तो यह था आज का छोटा सा वीडियो, I hope this has helped you, बाकी मिलता हूँ अगले वीडियो में बहुत जल, तब तक subscribe, like, share, जो मर्जी, comment, environment करके भर दो, और share करो कि आपके पास भी ऐसा कोई equipment है, तो वो क्या है और आप उसको क्यों नहीं use करते हो, ठीक है, फिलहाल चाहता हूँ इजाजत, और मैं मिलता हूँ अगली वीडियो में बहुत जल दोस्तों, नमस्कार,